नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और ये लाइव क्लिनिक है। तो चलिए लाइव क्लिनिक चालू करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो क्वालिटी अच्छी आ रही हो और ऑडियो क्वालिटी अच्छी आ रही हो। जो आप देख पा रहे हो वो अच्छे से देख पा रहे हो, जो सुन पा रहे हो वो अच्छे से सुन पा रहे हो। नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और लाइव चैट का ऑप्शन है नीचे, वहाँ पर जाके आप क्वेश्चन कर सकते हैं। दो तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल चैट और सुपर चैट। तो चलिए लाइव क्लिनिक चालू करते हैं और आपके क्वेश्चंस के आंसर देना चालू करते हैं फटाफट से। तो क्वेश्चन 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 और सबसे पहला क्वेश्चन है अमरिंदर अरमान जी की तरफ से, sir first pain in the right hand then spread to the right neck aggravated in night. देखिए, मुझे लगता है कि अगर राइट हैंड में और राइट नेक तक वो स्प्रेड हो रहा है और रात में एग्रावेशन होता है तो रक्सटॉक्स ज़रूर यूज़ करें। और रक्सटॉक्स आप 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम यूज़ करें। ये मेडिसिन पंद्रह दिन तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। पंकज जोशी जी का सवाल है, सर मेरे सिर में अजीब सी थोड़ा सा नेट जो है वो डिस्टर्ब हो गया था। अब चलते हैं क्वेश्चंस लेते हैं। तो इंडियन देसी फूड जी का सवाल है, sir pain in the shoulder and increase. देखिए, अगर शोल्डर में पेन होता है और वो इंक्रीज़ हो रहा है तो उसके लिए आर्निका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आर्निका 200 दो बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। रक्सटॉक्स, रूटा, बेलिस्पर थर्टी तीनों को मिलाएं और दो बूंद सुबह दोपहर शाम लें। ये मेडिसिन एक महीने तक लें, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। हालांकि नेट जो है वो ठीक ठाक चल रहा है और ये मेडिसिन एक महीने में आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी लेने से। डॉक्टर अशोक जी का सवाल है, सर सिक्स सी एच और six C both are same, बिल्कुल सेम है दोनों, दोनों में बिल्कुल कोई अंतर पे मेरा वीडियो जी और के लिए प्रीमियम आप शाम को अच्छे रिजल्ट का टू हंड्रेड दो बूंद सुबह सुबह। एक का सुपर चैट है, थैंक यू. और एक सवाल है सर जी, है वो टीथ विजडम रहा है, अक्कल डांट विजडम टीथ आ रहा है और प्लीज़ उपाय बताएं। देखिए, दर्द होता है जब आपका विजडम टीथ आता है और उसके लिए आप यूज़ करें Plantago mother tincture, belladonna mother tincture और क्रियोजोट मदर टिंचर, तीनों को बराबर मात्रा में मिलाएं। और मेरा टीथ पेन कॉम्बिनेशन है ये, और इसको मिला के आप 20 बूंद आधे कप पानी में डाल के इससे कुल्ला करें दिन में तीन से चार बार। इससे दर्द में तुरंत आराम लग जाएगा। साथ में बेलाडोना थर्टी दो बूंद दिन में तीन बार लीजिएगा। ठीक हो जाए तो बंद कर दीजिएगा, फिर कभी आपको दर्द हो तो फिर चालू कर दीजिएगा, क्योंकि बीच बीच में कुछ दिन बाद जैसे अभी दर्द ठीक हो जाएगा तो हो सकता है कि आपको दो महीने बाद फिर से दर्द हो तो फिर आप ले लीजिएगा। एक सवाल है श्रेया जी के तरफ से, sir boils all over the body और ब्लैक स्कैल्प जो है बैक और स्कैल्प और hand are too much itching. देखिए अगर आपको बार बार बॉयल्स की प्रॉब्लम है और all over the body boils की प्रॉब्लम होती है तो आप China mother tincture, sarsaparilla mother tincture, azadirachta mother tincture, baptisia mother tincture और चिरायता मदर टिंचर, इन सबको मिलाएं और मिलाने के बाद 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लीजिए। साथ में आर्सेनिक एल्बम 200 दो बूंद सुबह सुबह लीजिए, हिपर सल्फ 200 दो बूंद सुबह शाम लीजिए। ये मेडिसिन आप एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। गोपाल पाटिल जी का एक सुपर चैट है, सर जी प्रणाम, मेरी माँ को बहुत दिनों से नाक में एलर्जी है और छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, हाथ पाँव में बहुत खुजली होती है और सभी सीज़न में दवा बताएं। देखिए मुझे लगता है कि उन्हें सल्फ़र दीजिए और सल्फ़र आप शुरुआत में सिक्स सी एच पोटेंसी में दीजिए और दो बूंद सुबह सुबह दीजिए। साथ में आप हिस्टामिन टू हंड्रेड दो बूंद रात में दीजिए और एलियम सीपा थर्टी और काली मिर्च थर्टी दोनों को मिला के दो बूंद सुबह शाम और मेरा नेमा कॉम्बिनेशन दो बूंद सुबह शाम दीजिए। ये मेडिसिन एक महीने तक दें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much for super chat Gopal ji. Anurag Gupta ji का एक सुपर चैट है विदाउट क्वेश्चन, तो thank you so much for super chat. Hirendra Chaurasia ji का सुपर चैट है, WhatsApp is on, I will send a finger picture. देखिए व्हाट्सएप एक्चुअली में मेरा असिस्टेंट चलाता है, मेरे पास वो मोबाइल नहीं है, तो आप मुझे चाहें तो ईमेल कर सकते हैं, वो मैं देखता हूँ। और Kirti Vikram Singh Parihar at the rate Gmail dot com जो असिस्टेंट है वो मेरे से क्वेश्चन पूछता है, जैसे आपके व्हाट्सएप देखता है और उसके बाद क्वेश्चन पूछ के मुझसे जब मैं आंसर बताता हूँ तो वो लिख लेता है। तो ऐसा करते हैं क्योंकि हर चीज़ <laughs> मेरे बस की बात नहीं कि हर काम मैं ही खुद करूँ। व्हाट्सएप में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और कुछ क्वेश्चंस तो नॉर्मली ऐसे हाय हेलो वाले रहते हैं तो बहुत टाइम वेस्ट होता है, इसलिए मैंने एक असिस्टेंट रखा हुआ है कि वो सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है वो मुझे बताए और उसके मैं उनको आंसर दूँ तो लोगों को फ़ायदा लगे। तो आप मुझे व्हाट्सएप करें, इससे अच्छा है कि अभी अगर आपने सुपर चैट किया है उसमें ही आप प्रॉब्लम बता दें तो मैं आपको आंसर दे दूंगा। अगर आपको पिक्चर भेजना है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं Kirti Vikram Singh Parihar at the rate Gmail dot com पर। एक सवाल है श्रेया चौधरी जी का आंसर दे चुका हूँ, मयंक जी का सवाल ले लेते हैं। इससे पहले मोबाइल को हम थोड़ा सा जो है साइलेंट कर देते हैं, साइलेंट नहीं था। और श्रेया जी का सवाल कहाँ गया? हाँ, श्रेया जी का सवाल तो मैंने ले लिया था। अजय प्रताप जी का सवाल है वो मैं ले रहा हूँ, इसको हाँ, तो अजय जी का सवाल है, sir dear doctor, age sixty four है और my blood sodium level is one twenty eight and chloride level is ninety one and below the normal range. Doctor advise me to increase salt intake. बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, साल्ट इंटेक बढ़ाइए और नेट्रम फॉस भी लीजिए। और नेट्रम फॉस आप सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह शाम लीजिए। ये मेडिसिन एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। Thank you so much question करने के लिए। गौतम कुमार जी का सवाल है, सर लेग की पिक्चर बहुत लेग के पीछे मतलब यहाँ पर पिंडली में और मसल्स में बहुत ज़्यादा खिंचाव और दर्द महसूस होता है। गौतम जी आप आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम और रूटा 200 दो बूंद सुबह शाम लें। रूमाटोन ऑयल हेबडेको कंपनी का आता है, इसे आप दिन में दो बार सुबह शाम लगाएं। ये मेडिसिन आप एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। सुनील सिंह जी का सवाल है, सर मेरा माता जी को चर्म रोग है लगभग 10 सालों से। देखिए चर्म रोग बहुत अलग अलग तरह के होते हैं, लेकिन एक मेडिसिन हर तरह के चर्म रोग में काम आती है। बायो कॉम्बिनेशन नंबर ट्वेंटी, बीस नंबर बायो कॉम्बिनेशन, उसे आप लीजिए, छः गोली सुबह दोपहर शाम। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Sir first pain in the right hand and then spread to the right neck and aggravation, इसका मैं आपको आंसर दे चुका हूँ, तो चलिए फिर से मैं क्वेश्चंस के आंसर देता हूँ। और मिस्टर टू जी का सवाल है, if some someone with cancer react with carcinosin from his own cells और will it be perfect simillimum in theory. देखिए कैंसर अगर किसी को है तो उसे एक तो uh, एक ऑन्कोलॉजिस्ट को ज़रूर साथ में दिखाना चाहिए, लेकिन अगर आप Homeopathic Medicine भी दे रहे हैं तो मुझे लगता है कि उसके सिम्टम्स भी देख लीजिए आप। सिर्फ कार्सिनोसिन बस सिर्फ नोसोड सोच के कार्सिनोसिन देना सही नहीं रहेगा। हालांकि कार्सिनोसिन और थूजा ये दो मेडिसिन बहुत अच्छी होती है कैंसर के लिए, और ख़ासकर थूजा जो है वो ग्रोथ को रोक देती है, जो मेटास्टेसिस है उसको रोक देती है। थूजा ज़रूर आप दे सकते हैं, कार्सिनोसिन भी आप दे सकते हैं, लेकिन कार्सिनोसिन के लक्षण कुछ ना कुछ तो मिलने चाहिए, तभी आप दीजिए। एक सवाल है और ये सवाल है सुभाष जी की तरफ से, sir R forty three asthma drop के साथ आर फाइव स्टमक ड्रॉप कैसे लें? देखिए आर फोर्टी थ्री आप बीस बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार लीजिए, और आर फाइव खाना खाने के दस मिनट पहले थोड़े से पानी में, लगभग एक चौथाई कप पानी में सुबह शाम लीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो दोनों में आधे घंटे का अंतर ज़रूर दीजिएगा। विवेकानंद जी का सुपर चैट है, thank you so much for super chat. और सुपर चैट वो कह रहे हैं कि सर फाइव मंथ के बेबी के मोशन में स्मेल आती है, स्मेल्स।
पॉटी में बहुत ज़्यादा स्मेल आता है और सर्दी फीवर है और मोशन भी है और हमेशा चिड़चिड़ा करता रहता है, मेडिसिन बताएं। देखिए, अगर बच्चे चिड़चिड़ाते बहुत ज़्यादा हैं तो उनके लिए कैमोमिला सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, मोशंस में भी आराम लगेगा। तो कैमोमिला आप थर्टी सी एच पोटेंसी में एक बूंद या गोलियों में दे सकते हैं तो गोली में दे दीजिए, नहीं तो एक बूंद एक चम्मच माँ के दूध के साथ या एक चम्मच बिल्कुल उबले हुए साफ़ पानी के साथ सुबह सुबह दीजिए। और साथ में पोडोफाइलम थर्टी, क्रोटांटिक थर्टी, एक दोनों को मिला के एक एक बूंद दिन में तीन बार दीजिए। और बायो कॉम्बिनेशन इक्कीस नंबर लगभग दो गोली एक चम्मच पानी में घोल के दिन में दो बार दीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much for super chat Vivekanand ji. और उदित जी का सवाल है, सर मैं उदित मेल थर्टी वन ईयर, मुझे पिछले लगभग एक साल से टेनेटस है बोथ ईयर में और रात में सोते वक्त हर सुबह ज़्यादा हो जाता है, शायद नेक में पेन की वजह से दर्द भी रहता है। देखिए, आपको टेनेटस की प्रॉब्लम है तो टेनेटस के लिए चीनोपोडियम से इफ़ेक्टिव मेडिसिन कोई भी नहीं है, तो चीनोपोडियम यूज़ करें। और चीनोपोडियम आप सिक्स सी एच पोटेंसी में दो बूंद सुबह दोपहर शाम लीजिए और साले साथ में आप कालीफॉस सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह शाम यूज़ करिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। अनुराग गुप्ता जी का एक सुपर चैट है, जैसे ही दिखेगा वैसे ही मैं आपको आंसर दूंगा। तो टाइनेटस पे मैंने बहुत पहले, लगभग तीन साल हो गए, तीन साल पहले मैंने वीडियो बनाया था और उससे काफ़ी लोगों को आराम लगा। और एक्चुअली मैं एक मेरे बहुत पुराने व्यूअर हैं, वो मलेशिया से हैं, नाम उनका <laughs> मुझे भूल गया है, उन्होंने मुझसे फरमाइश की थी और उस समय नया नया चैनल था तो मैंने उस फरमाइश पे और दो तीन आ, मैंने पेशेंट भी ठीक किए थे, तो उसके आधार पे मैंने वो वीडियो बनाया और काफ़ी सारे लोग उससे ठीक हुए। तो मोस्टली चीनोपोडियम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, कालीफॉस अच्छी मेडिसिन है, चीनिनम सल्फ अच्छी मेडिसिन है, तो ये मेडिसिन्स बहुत ही अच्छी हैं टाइनेटस के लिए। और माइनस डिसीज़ के लिए भी चीनोपोडियम बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो सूरज कुमार जी का सवाल है, सर बालों में चिपचिपा डैंड्रफ और मिट्टी का कलर का निकलता है। देखिए, चिपचिपा और मिट्टी के कलर का अगर डैंड्रफ निकले तो एक मेडिसिन मेजेरियम यूज़ करें और मेजेरियम आप 200 पोटेंसी में दो बूंद सप्ताह में एक बार लें और साथ में आप यूज़ करें नेट्रम म्यूर और नेट्रम म्यूर थर्टी दो बूंद रात में डेली लें। साथ में आप एक ए सी हैश फोर टैबलेट दो गोली सुबह दोपहर शाम चूसें। लगाने के लिए एजाडिरेक्टा मदर टिंचर और लेवेंडुला mother tincture, sulphur mother tincture तीनों को मिला के आप दिन में दो बार सुबह शाम लगाएं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अनुराग गुप्ता जी का सवाल है, सुपर चैट है, सर मेरी वाइफ की एज लगभग 42 है और उनको टेम्परेचर शाम के पाँच बजे से नौ बजे तक के बीच में लगभग 99 प्लस नाइन्टी 9.5 के बीच में हो जाता है और बाद में ये नॉर्मल हो जाता है। तो उनको कोई किसी भी तरह का फीवर यानी इन्फेक्शन तो नहीं है। मुझे लगता है कि थोड़ा प्री क्लाइमेटिक फेज़ समझ में आ रहा है क्योंकि एज है, अगर मेंसेस इरेगुलर हो, मैं आप, आपने आंसर क्वेश्चन में ये मेंसेस इरेगुलरिटीज़ के बारे में नहीं लिखा है, तो अगर मेंसेस इरेगुलर हो और ये प्रॉब्लम हो तो यूपेटोरियम परफ थर्टी एक बूंद लगभग दोपहर में दे दीजिए अप्रॉक्स चार बजे के करीब, और साथ में लैकेसिस टू हंड्रेड दो बूंद सुबह सुबह दीजिए। ये मेडिसिन पंद्रह दिन तक दें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। साथ में मैनसॉल सिरप आता है, उसे एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। Thank you so much Anurag Gupta ji for super chat. अगर मेंसेस इरेगुलर होंगे तब भी वो ठीक हो जाएगा। तो मुझे आ, समझ में आया कि एक्चुअली में क्या होता है कि 42 43 के बाद थोड़ा सा क्लाइमेटिक फेज़ आ जाता है जिसमें हॉट फ्लैशेस और हल्का सा बॉडी टेम्परेचर में डिफरेंस आने लगता है, थोड़ा सा बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है शाम के समय, और साथ में इरेगुलर मेंसेस भी बीच बीच में होते हैं, कभी ज़्यादा हो जाते हैं कभी कम होते हैं, किसी को ज़्यादा किसी को कम। तो अगर मेंसेस इरेगुलरिटी भी है तो मतलब उसी के कारण है और ये बिल्कुल नॉर्मल है, तो ज़्यादा दवा लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप लैकेसिस लीजिए, मैनसॉल सिरप लीजिए और थोड़ा सा यूपेटोरियम पर्फ ले लीजिए। एक सवाल है रवि चौहान राजपूत जी का, sir I want to take proper paid treatment. देखिए एक्चुअली मैं आप मुझे ईमेल कर दीजिए, मैं ईमेल कर देंगे, मैं देखूंगा तो मैं बिल्कुल आंसर दे दूंगा, और ज़्यादा <laughs> पेड वेड तो करता नहीं हूँ, तो आप बस ईमेल कर दीजिए, अगर मैं देख लूँगा तो बिल्कुल आंसर दे दूँगा। ईमेल में आज मैंने लगभग ढाई सौ तीन सौ मैसेज आज, कल मैंने कम आंसर दिए थे तो इसलिए आज मैंने थोड़े ज़्यादा आंसर दिए हैं, कल रात को भी थोड़े आंसर दिए थे, तो देता रहता हूँ बीच बीच में। आप ईमेल कर सकते हैं Kirti Vikram Singh Parihar at the rate Gmail dot com पर, और रेगुलर मैं डेली आता ही हूँ लाइव क्लिनिक, तो लाइव क्लिनिक में भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं, जो भी आपको प्रॉब्लम है बता सकते हैं। एक सवाल है संदीप जी का, सर एक्सीडेंटली जो है डिटॉल आइज़ में चला गया है और मेडिसिन बताएं। देखिए जब कभी आ, कोई भी ऐसी चीज़ आँखों में जाए तो दूध से आँख साफ़ करें, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये चीज़ हमेशा याद रखें कि जब कभी भी आँखों में कोई चीज़ जाए तो दूध से आँख साफ़ करना चाहिए, और ख़ासकर जब एसिडिक चीज़ आँखों में जाए या एसिडिक चीज़ आप पी लेते हैं तो आप दूध पिएँ, वेदर कि आप पानी का इस्तेमाल करें, उससे अच्छा है कि आप दूध से आँख साफ़ करें। तो ये चीज़ करें। और अब तो मेरे ख्याल से काफ़ी समय हो गया होगा, और ऐसे में आप एक तो मेडिसिन आर्सेनिक दे दीजिए, आर्सेनिक थर्टी पीना है दो बूंद सुबह सुबह, और साथ में यूफ्रेशिया ऑफिसिनलिस थर्टी दो बूंद सुबह दोपहर शाम पीना है। अगर आँखों में धुंधलापन है तो इसका मतलब है कि आँखों की जो ऊपरी लेयर है कभी-कभी वो डैमेज हो जाती है। तो ऐसे में अगर धुंधलापन बहुत ज़्यादा है तो आप आई स्पेशलिस्ट को ज़रूर दिखा लीजिएगा। एक सवाल है और ये सवाल है नो लिमिट जी का, और धुंधलापन नहीं है सिर्फ जलन है, तो यूफ्रेशिया और आर्सेनिक से प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो इनका नो लिमिट जी का सुपर चैट जैसे दिखेगा वैसे ही आंसर दूंगा। संजय पांडे जी का सवाल है और सवाल है कि और मैं अभी आर्निका 200 हाइपेरिकम और डब्ल्यू एल थर्टी सिक्स जो है शियाटिका की स्लिप डिस्क ड्रॉप और एस्कुलस यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे लग रहा है कि आप सही मेडिसिन ले रहे हैं, इसे आप कंटिन्यू करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। पॉल जी का सवाल है, सर जियोग्राफिक टंग के लिए कोई मेडिसिन बोलिए। देखिए जियो जियोग्राफिकल टंग के लिए नेट्रम म्यूर बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, तो नेट्रम म्यूर ज़रूर थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा। अगर सिम्टम्स मिलते हैं आपको तो नेट्रम म्यूर ले लीजिए, क्योंकि आप सिर्फ एक ही लक्षण बता रहे हैं तो उस लक्षण के आधार पर नेट्रम म्यूर ले लीजिएगा। और नेट्रम म्यूर आप 200 पोटेंसी में सप्ताह में एक बार ले लीजिए। एंटीएम क्रूड ले लीजिए 30 पोटेंसी में दो बूंद हर दिन, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो नो लिमिट जी का एक आ, सवाल है कि फ्रिक्वेंट यूरिनेशन इन नाइट और 90 ईयर फीमेल है। देखिए इस उम्र में फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होना बहुत ही आम समस्या है और कॉस्टिकम देना चाहिए। कॉस्टिकम थोड़ी हायर पोटेंसी में दीजिए, वन एम पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम, और यूकिस्टियम भी हायर पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम। तो ये दो मेडिसिन दीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much for super chat. A K K R G का सवाल है, सब प्रोस्टेट नॉर्मल है, सभी नॉर्मल है, no obstruction in urethra, both testes are normal, but इसके लगभग टू ड्रॉप ग्लिसरीन टाइप का सिंस लास्ट सेवन ईयर से हो रहा है। Epididymitis was dissolve but little nodes present. देखिए लिटिल थोड़े से नोट्स प्रेजेंट तो लगभग आप uh, किसी का भी करवा लीजिए तो थोड़ा सा निकल ही जाता है, इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, तो उसको आप निगलेक्ट कर सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको सेबल सेरुलेटा लेना चाहिए, क्योंकि सेबल सेरुलेटा में प्रोस्टेटिक फ्लूइड थोड़ा सा जो चिपचिपा फ्लूइड यूरिन के बाद निकलता है, उसके लिए सेबल सेरुलेटा बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और इसको यूज़ करें। और साथ में आप अश्वगंधा मदर टिंचर, डेमियाना और जिनसेंग मदर टिंचर, ये तीनों को मिला के बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लें। तो सेबल सेरुलेटा थर्टी दो बूंद सुबह शाम और ashwagandha mother tincture, damiana mother tincture और जिनसेंग मदर टिंचर तीनों को मिला के बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लें। ये मेडिसिन आप एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। हालांकि सब कुछ नॉर्मल है तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, कुछ भी पैथोलॉजिकल प्रॉब्लम आपको नहीं है, मतलब कोई भी बीमारी नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा सिम्टमेटिक आपको सिम्टम्स दिख रहे हैं, एक साइन है बस। एक सवाल है डिम्पल जी का, और नेट चल रहा है। हाँ जी नेट तो चल रहा है, हालांकि यहाँ पर नेट जो है वो थोड़ा सा डामाडोल हो रहा है। तो डिम्पल जी का सवाल है, सर मेरी मेल 82 और एमआरआई में ब्रेन एट्रोफी इंक्लूडिंग माइल्ड ब्रेन एट्रोफी और वाइट मैटर में हाइपर टेंस टेंसाइटिस की प्रॉब्लम है और इस्चेमिक चेंजेस भी आ गए हैं। साथ में we are taking R twelve from last six month and homeo reverts it is how many months. देखिए, मुझे लगता है आर ट्वेल्व तो ठीक दे रहे हैं कैल्सिफिकेशन के लिए, uh, लेकिन एट्रोफी के लिए, ब्रेन एट्रोफी के लिए आप जिंको बाइलोबा दीजिए, जिंको बाइलोबा और जिंको बाइलोबा मदर टिंचर और ब्राह्मी मदर टिंचर दोनों को मिला के बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार दीजिए। तो दोनों को मिला लीजिएगा या अलग-अलग भी ले सकते हैं, दस बूंद दिन में दो बार आधे कप पानी के साथ, तो अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। साथ में आप आर्निका दीजिए, क्योंकि आर्निका से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और इस उम्र में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होना भी चाहिए। और आर्निका आप 200 पोटेंसी में दो बूंद दोपहर में दीजिए। कार्बोवेज वन एम थोड़ी नॉर्मली जनरल फिजिकल वीकनेस के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, तो कार्बोवेज वन एम दो बूंद सुबह सुबह ज़रूर दीजिए। और जेल्सीमियम वन एम दो बूंद रात में दीजिए, लेकिन जेल्सीमियम हर दिन ना दे के तीन तीन दिन में एक बार दीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे डिम्पल जी और बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके साथ कालीफॉस भी दीजिए ट्वेल्व एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह शाम, और बाकी आप आर ट्वेल्व दे रहे हैं तो उसे आप कंटिन्यू करें। ये मेडिसिन सबसे सफिशिएंट मेडिसिन रहेगी और इसे आप कंटिन्यू ही देते रहिएगा। Thank you so much for super chat. और चलिए क्वेश्चंस लेते हैं और आंसर देने की कोशिश करते हैं फटाफट से। पवन कुमार जी का सवाल है। सर पवन कुमार जी बोल रहे हैं, सर जॉन्डिला सिरप नक्स वोमिका 200 आयोडम 200 से हमको फ़ायदा नहीं हो रहा है और क्या हो, लगभग टू मंथ हो गए हैं और मेरा स्किन एलर्जी भी है। देखिए, मुझे लगता है कि ये जो मेडिसिन आप ले रहे हैं ये पेट के लिए ले रहे हैं या आ, साथ में आपको भूख नहीं लग रही थी उसके लिए ले रहे हैं। तो अगर भूख नहीं लग रही है और उसको लिए ले रहे हैं और पेट के लिए ले रहे हैं, साथ में आप बिल्कुल पतले दुबले हैं, तो ये मेडिसिन सही है और अभी आप इसे कंटिन्यू करें। साथ में आप अल्फ़ा टॉनिक ज़रूर लें, एक ढक्कन सुबह शाम, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। या जॉन्डिला सिरप की जगह आप अल्फ़ा टॉनिक एस बी एल की ले लीजिए। अभी जॉन्डिला सिरप आपके पास जितनी है उतनी कंप्लीट कर लीजिएगा, उसे ख़त्म कर दीजिएगा और उसके बाद आप अल्फ़ा टॉनिक ले लीजिएगा एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम। बाकी नक्स भूमिका और आयोडम इसे आप कंटिन्यू करें लगभग दो महीने और, तो अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। स्किन की एलर्जी के लिए आप एस्टेगस फ्लेविया टेलिस थर्टी दो बूंद सुबह शाम पिएँ, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एक वृषोली जी का सवाल है, happy doctors day sir, need you help for understanding the ticks problem in the kit and Brahmi and ashwagandha Kali phos, would it work? बिल्कुल ये वर्क करेगी और ख़ासकर कालीफॉस बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह शाम। और thank you so much doctors day की आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक सवाल है दीपा जी का, और, और इस साल का डॉक्टर्स डे तो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इस बार डॉक्टर्स को बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, जो कि आज <laughs> के पहले लगभग कभी ऐसी चुनौतियों चुनौतियों का सामना नहीं करना पड़ा। चाहे वो नॉर्मली एक क्लिनिक में बैठा हुआ डॉक्टर हो या हॉस्पिटल में जो है वार्ड्स में हो या ओपीडी में हो या आईसीयू में हो, कहीं पर भी कोई भी डॉक्टर है उसे एक अलग तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। तो पहले सिर्फ डॉक्टर्स जो पहले और अभी में बहुत अंतर आ गया। जैसे मेरे क्लिनिक में ही बहुत अंतर आ गया है। जैसे पेशेंट को बगल में बैठा के हम लोग पहले आराम से पूछा करते थे, तो अब वो थोड़ा सा दूर और खड़े होके पूछना पड़ता है। इनफैक्ट मैं तो अब <laughs> बार बार बैठना खड़े होने वाला सिस्टम ही बंद कर दिया हूँ। कुर्सी खड़े होके ही पेशेंट देखना पड़ता है, क्योंकि लगातार लाइन लगी रहती है। दूर से अब पेशेंट देखना है, पेशेंट भी खड़ा रहता है, मैं भी खड़ा रहता हूँ, पूछता हूँ सवाल और उसके बाद सिम्टम्स पूछ के आंसर यानी मेडिसिन बता देता हूँ, <laughs> मेडिसिन लिख देता हूँ, फिर मेडिसिन बना के फिर देता हूँ, क्योंकि असिस्टेंट भी नहीं रखा हूँ। बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं और बहुत सारी चुनौतियाँ हैं इस समय। तो हर हर के लिए मेरे मेरा एक भाई है, वो एमएस है और वो कोविड जहाँ पर कोविड का आईसीयू है वहाँ पर है, उसके लिए अलग चुनौती है। और एक भाई जो है वो एमबीबीएस है, उसकी अलग चुनौतियाँ हैं। <laughs> तो हर जगह अलग अलग चुनौतियाँ हैं और डॉक्टर्स के लिए तो इस साल बहुत ही चुनौतियों से भरा हुआ साल है। तो सभी को हैप्पी डॉक्टर्स डे। एक सवाल है दीपा जी का, सर एलेवन मंथ का बॉय है, थोड़ी थोड़ी देर बाद यूरिन करता है और स्मॉल क्वांटिटी में करता है और उसे कौन सी मेडिसिन दूँ? देखिए एलेवन मंथ का बच्चा है और थोड़ी थोड़ी देर में यूरिन करता है और थोड़ा थोड़ा स्मॉल क्वांटिटी में यूरिन करता है, तो यूकेस्टियम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। और यूकेस्टियम थर्टी एक बूंद सुबह शाम दीजिए और कॉस्टिकम थर्टी एक बूंद सुबह शाम दीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो पवन कुमार जी का आंसर दे दिया था। संध्या जी का आंसर है सर सीरियस ईचिंग सिंस लगभग दो साल से है, spring spreading variously using medicine with you told still not reducing and what to do, consult dermatologist और यूज़ सेम मेडिसिन। देखिए एक्चुअली में डायग्नोसिस होना ज़रूरी है। तो अगर अभी तक कोई डायग्नोस नहीं है, मतलब ये फंगल इन्फेक्शन है नहीं है, या स्केबीज़ है, या अर्टिकेरिया है। तो अगर आपको ये नहीं पता है तो एक डर्मेटोलॉजिस्ट को ज़रूर दिखाएं और पता करें कि ये प्रॉब्लम क्या है। उसके बाद मुझे प्रॉब्लम आप बताएंगे तो मैं उसके अकॉर्डिंगली मेडिसिन दे दूँ, क्योंकि सिर्फ ईचिंग एक सिम्टम है और ईचिंग सिम्टम्स के आधार पे आप सल्फ़र ले लीजिए और सल्फ़र थर्टी दो बूंद सुबह सुबह लीजिए, साथ में आप एक आर्सेनिक एल्बम थर्टी दो बूंद रात में ले लीजिए, डॉलिकस थर्टी दो बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ कर लीजिए, एक ब्लड प्योरीफायर एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम, सारसा सिरप यूज़ कर लीजिए। तो आप जो ईचिंग एक बता रही हैं तो ईचिंग क्यों हो रही है, ईचिंग का कारण क्या है, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप मेरे से पूछें, अगर आपको नहीं पता है कि क्या कारण है तो कारण ज़रूर जानिए और उसके लिए एक डर्मेटोलॉजिस्ट से आपको ज़रूर मिलना पड़ेगा, एक डॉक्टर से, अच्छे डॉक्टर से जो देख के बता पाए। हालांकि इतने दूर से हम मैं ऑनलाइन देख के नहीं बता सकता, इसलिए मोस्टली जितने भी लोग होते हैं मोस्टली डायग्नोसिस ही बताते हैं और डायग्नोस अगर आप डिसीज़ बताएंगे और कुछ सिम्टम्स बताएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एक सवाल है अंकित जी का, और बाकी मैंने आपको मेडिसिन बताई है, तो सल्फ़र आर्सेनिक ज़रूर यूज़ करिए, डॉलिकस बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, और एक ब्लड प्यूरीफायर सारसा सिरप एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम। तो एक सवाल है और एंकल जी का सवाल है, sir I have acne scar और spots, please suggest the medicine. देखिए एक्ने स्कार्स के लिए मार्गो क्रीम, मार्क्स गो क्रीम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और रात में एक बार ज़रूर लगाएं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। Thank you so much question करने के लिए। गुट्टू टेलर जी का सवाल है, सर दो दो साल से पाइल्स बार बाहर हार्ड है, पाइल्स जो है वो बढ़ा हुआ है, हार्ड है, लगभग दो सेंटीमीटर इंच बढ़ा हुआ है और तीन जगह, मतलब तीनों जगह, तीन ही जगह होता है पाइल्स, तो तीनों जगह आपको पाइल्स है। तो आप पाइलन फोर ड्रॉप दस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार यूज़ करें। Aesculus mother tincture, Hamamelis mother tincture और पियोनिया मदर टिंचर, गुट्टू जी तीनों को मिलाएं और मिलाने के बाद बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लें। बायो कॉम्बिनेशन सत्रह नंबर छः गोली सुबह दोपहर शाम और एफ पी ऑइंटमेंट लगाने के लिए एक बार रात में ज़रूर लगाएं। ये मेडिसिन दो महीने तक यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। प्रिया गुप्ता जी का, सर खाना डाइजेस्ट नहीं होता है और आ, में अकड़न सा रहता है। देखिए खाना अगर डाइजेस्ट नहीं होता है तो आप यूज़ करें नक्स वोमिका और नक्स वोमिका टू हंड्रेड दो बूंद शाम को लें और जॉन्डिला सिरप एक ढक्कन सुबह दोपहर शाम यूज़ करें। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। और एक सवाल है भट्टाचार्य जी का, सर पाँव में दर्द है और फूल गया है पाँव आफ्टर ईचिंग मेडिसिन, मतलब पाँव में दर्द है और फूल गया है, फास्ट एक्टिंग मेडिसिन बताएं। देखिए, मुझे लगता है कि आप Urtica urens mother tincture, Rhus tox mother tincture और सॉलिडेगो मदर टिंचर तीनों को मिला लीजिए। मिलाने के बाद 20 बूंद आधे कप पानी में हर तीन तीन घंटे में लीजिए। एसिड बेंजोइक 200 और रक्सटॉक्स 200 दोनों को मिला के दो बूंद हर तीन तीन घंटे में यूज़ करिए। जब ठीक लगने लगेगा तो इसे आप दिन में तीन बार कर दीजिएगा और जब बिल्कुल ठीक हो जाए तो दो बार कर दीजिएगा और दो तीन लगभग एक पंद्रह दिन तक कंटिन्यू करके फिर बंद कर दीजिएगा। एक सवाल है और सुपर चैट है, ये भी सुपर चैट था भट्टाचार्य जी का, thank you so much for super chat. इसके पहले प्रिया गुप्ता जी का सुपर चैट है, thank you so much for super chat. और दुबे जी का एक सुपर चैट है, thank you so much Dubey ji for super chat. और एक क्वेश्चन है संदीप जी का, जैसे दिखेगा वैसे आंसर दूंगा। एक सवाल है sir, urine relation post void जो है लगभग रिटेंशन होता है यूरिन 190 एम एल रिटेंशन है और साथ में यूटीआई भी है, R G U and prostate is okay, too much straining bladder पर वाटर डालने से यूरिन आता है और drop by drop swelling in the testis. मुझे लगता है कि रोडोडेंड्रॉन आप 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह सुबह दीजिए, कैंथेरिस 200 दो बूंद सुबह शाम दीजिए और साथ में क्लेमेटिस एरेक्टा 200 दो बूंद सुबह शाम दीजिए। ये मेडिसिन एक महीने तक दें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। और साथ में मेरा यूवी यूरिन इन्फेक्शन कॉम्बिनेशन 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार। आशीष खान जी का सवाल है, सर मेरा हार्ट बीट बहुत तेज़ जो है बढ़ जाता है और बीपी लो हो जाता है, हार्ट बीट 150 पे चला जाता है। आप एसेंशिया ओरा गोल्ड ड्रॉप आता है जो कि शौबे का है, उसे आप 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार पीजिए। डिजिटेलिस 200 पोटेंसी में दो बूंद शाम को यूज़ करिए। साथ में आप रेस्क्यू रेमडी थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम, और नींद में अगर बहुत सारे सपने या आपको विचार आने लगते हैं तो आप पैसिफोरा मदर टिंचर 40 बूंद आधे कप पानी में रात में एक बार लीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अमित शर्मा जी का सवाल है, सर एट ईयर ओल्ड को नासा कॉम्बिनेशन कब तक देना है? देखिए, आठ साल के बच्चे को नासा कॉम्बिनेशन लगभग एक महीने तक आप बिल्कुल दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जब तक ठीक ना हो जाए तब तक भी दे सकते हैं। तो संदीप जी का एक सुपर चैट है, sir I have a C K D stage three और Euphrasia for eye is okay. बिल्कुल यूफ्रेशिया आप ले सकते हैं और यूफ्रेशिया थर्टी एक बूंद सुबह दोपहर शाम यूज़ करें, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। अमित शर्मा जी का आंसर दे चुका हूँ। रामेश यादव जी का सवाल है, सर कमर और पीठ और गर्दन की लंबे समय से दर्द की कौन सी दवा है? रक्सटॉक्स 200 दो बूंद रात में यूज़ करें, एस्कुलस 200 दो बूंद सुबह सुबह, और साथ में रूटा और आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम। ये मेडिसिन एक महीने तक लें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, कैसा भी दर्द हो ठीक हो जाएगा। एक सवाल है, sir I am taking Silicea twelve X and Hepar sulph two hundred and Sarsa syrup two three month, boils की प्रॉब्लम होगी? हाँ जी, feeling relief in boils and but I am well relief, feeling I am not feeling relief in boils but I am well relieved in my popliteal sinus. देखिए मुझे लगता है पाइलोनाइडल साइनस में आपको रिलीफ हो रहा है तो बॉयल्स में भी इसे रिलीफ होना चाहिए, और मेडिसिन तो सही है आपकी, सिर्फ इसमें एक आर्निका मिला लीजिए, और आर्निका आप 200 पोटेंसी में, आर्निका से क्या होता है कि पस फॉर्मेशन कम हो जाता है, तो आर्निका आप 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह शाम लीजिएगा और बाकी मेडिसिन सही है। एक सवाल है sir, mucus in stool low temperature acidity की प्रॉब्लम है। देखिए मुझे लगता है कि अगर म्यूकस आता है स्टूल में तो मर्कसॉल बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, और मर्कसॉल 200 दो बूंद सुबह सुबह यूज़ करें। हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें। नक्स वोमिका 200 दो बूंद शाम को लें। एक मेडिसिन, ये मेडिसिन लगभग 15 दिन तक यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो दोस्तों आज का लाइव सेशन हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये लाइव क्लिनिक लाइव सेशन अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल भूलिएगा, और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा, और नीचे कमेंट सेक्शन है मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही।